Good evening, this side Pooja Gupta and you are watching my channel. तो आज आपके लिए एक इंटरेस्टिंग सेशन है। ये जो सेशन है ये है आपका मलाना, ठीक है। वैसे तो ये हिडन फैक्ट्स है, पढ़े होंगे आपने, बट आज हम मलाना के बारे में थोड़ा सा ब्रीफ करने जा रहे हैं कि मलाना है क्या। आप सबको पता है कि कुल्लू डिस्ट्रिक्ट, हमने कुल्लू डिस्ट्रिक्ट किया था। कुल्लू डिस्ट्रिक्ट किसने बनाया है? वैसे आप अगर हम थोड़ा सा कुल्लू के बारे में जानने की कोशिश करें तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि कुल्लू रियासत के फाउंडर कौन थे? That is विहिंगमिंग पाल। कहाँ से आए थे? हरिद्वार से आए थे, प्रयाग से, ठीक है। और जितने भी एंसेस्टर्स थे वो सारे आकर इलाहाबाद से अल्मोड़ा एंड then उसके बाद वो हरिद्वार बस गए। कुल्लू की जो पहली कैपिटल थी वो जगत सुख थी। जगत सुख के बाद विशुद्ध पाल ने नगर बनाया। देन उसके बाद प्रसिद्ध पाल आए, रुद्रपाल आए, प्रसिद्ध पाल आए, जरेश्वर पाल आए, दत्तेश्वर पाल आए, नारद पाल आए, देन भूप पाल आए एंड देन उसके बाद उर्दन पाल एंड कैलाश पाल। ये थे पाल डायनेस्टी के रूलर्स। इसमें दो डायनेस्टीज़ ने रूल किया है कुल्लू में, एक है पाल डायनेस्टी और एक है सिद्ध सिंह डायनेस्टी। सिद्ध सिंह ने अपनी कैपिटल किसको रखा था? जगत सुख को। फिर उसके बाद हमारे पास क्या आया? बहादुर सिंह ने कैपिटल रखी थी नगर। जगत सिंह जो कि एक इम्पॉर्टेंट रूलर था कुल्लू का, वो कौन था आपका? सुल्तान। उसने कैपिटल किसको बनाया था? सुल्तानपुर। कौन था? जगत सिंह। जगत सिंह ने रघुनाथ मंदिर बनाया। देन जगत सिंह के बाद आए विधि सिंह, मान सिंह, देन उसके बाद जय राज सिंह, जय सिंह, देन और कौन आया था आपका? टेढ़ी सिंह। टेढ़ी सिंह के बाद प्रीतम सिंह, प्रीतम सिंह के बाद Vikram Singh and then last is Ajit Singh. ये आपके सारी कुल्लू के राजाओं की गाथाएं। इसी बीच कुल्लू में कई ऐसी वैलीज़ हैं जो बहुत फेमस हैं और ये वैलीज़ जैसे पार्वती वैली है, देन आपकी कसोल वैली है, सोलांग वैली है, देन आपकी जो है जिसको आप बोल सकते हो कुल्लू की वैली जिसको वैली ऑफ गॉड्स कहते हैं। तो कुल्लू में एक जगह ऐसी भी है जैसे नगर इज़ फेमस फॉर किसको बोलते हैं, नगर कैसल को, यानी Roerich art gallery. Same thing with the Kullu का एक इतिहास जो सबसे यूनिक है, जो सबसे हटके है, किसके लिए हटके है? पूरे हिमाचल, पूरे वर्ल्ड के लिए अलग है। वो कौन सी जगह है जो हिमाचल या पूरे वर्ल्ड से अलग है? वो है मलाना। मलाना मीन्स क्या? मलाना है क्या? पहला question, this is one of the most important and the interesting topic कि मलाना को कहा जाता है oldest democracy of the world. Why it is called as the oldest democracy of the world? Why Malana is called as the जिसको आप बोल सकते हो एक अलग इतिहास। मलाना ऐसी क्या जगह है जो सबसे हटके, क्या हटके है? तो सबसे पहली चीज़ मलाना जो सबसे हटके है वो उसमें क्या डिफाइन किया गया है। तो मलाना से कई क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। हम सिर्फ ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी को याद करते हैं, लेकिन जो एच एस के कैंडिडेट्स हैं, जो पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी कर रहे हैं, उनको मलाना का पूरा इतिहास पढ़ना पड़ता है। बेसिकली क्योंकि जो एसएससी के पेपर्स है उसमें जनरल ये क्वेश्चन आता है कि oldest democracy of the world is Malana, लेकिन एस आपके जो बड़े क्वेश्चंस होते हैं एच पी एस लेवल के, उसमें मलाना से पूरा डिटेल पूछा जाता है। तो my first aspect of Malana is, एक क्वेश्चन आया था मलाना क्रीम क्या है। मलाना एक्चुअली में ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी तो है, मलाना एक ऐसी जगह है जो सबसे ज़्यादा जिसको बोल सकते हैं चरस, हशीश के लिए फेमस जो डेस्टिनेशन है दैट इज़ मलाना। जिन लोगों को हशीश या चरस का बिजनेस करना है सबसे ज़्यादा मलाना जो है इज़ फेमस फॉर. मलाना नाम ही कैनबिस से पड़ा है। कैनबिस नाम होता है भांग या फिर चरस। मलाना एक ऐसी जगह है जो चरस और अफीम के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है। तो सबसे ज़्यादा यहाँ की यूनिक आइडेंटिटीज़ क्या है, यहाँ पे लोग चरस खाते हैं, हशीश का सेवन करते हैं, लेकिन इसको सेवन एज ए इंजॉयमेंट नहीं करते, यहाँ पे मेडिसिन्स का भी काम होता है। तो यहाँ पे ऐसी क्या चीज़ें हैं जो मलाना को यूनिक बनाती है, वो आज हम पढ़ने जाएंगे। तो सबसे पहली चीज़ हम मलाना के बारे में क्या पढ़ने जा रहे हैं, चलिए मलाना डिस्ट्रिक्ट। सबसे पहली चीज़ मलाना के बारे में हम क्या पढ़ते हैं, the village that grows the world best hashish. तो हशीश के लिए तो आप सबको पता है कि हशीश क्या है भाई। आपका जो हशीश है वो किस चीज़ के लिए फेमस है? हशीश, इस तरह के पौधे तो आपने देखे होंगे, इसको भांग भी बोलते हैं, इसको भांग भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या है आपकी भांग की जो आपका सबसे पहली चीज़ है ये है आपकी भांग। इसका जो नाम है that is called cannabis, cannabis. और लोग भांग वैसे भी शिव जी का एक रूप है भांग, कि जो लोग शिव भक्त होते हैं वो भी भांग पीते हैं, ठीक है। Same thing with the Malana के लोग, वो भी भांग का सेवन करते हैं। और यहाँ पे is famous for Malana cream. What is Malana cream? It's the it's a part of cannabis, it's the form of herb या फॉर्म ऑफ प्लांट या आ, जिसको बोल सकते हैं सबसे ज़्यादा ग्रोथ ऑफ हफीम। तो ये क्या है आपका Malana cream. Malana is famous for Malana cream. What is Malana cream? Is the strain of cannabis hashish, यानी मलाना क्रीम जो मतलब है वो किससे मतलब है? हशीश से मतलब है, यानी एक प्लांट से मतलब है, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा इस प्लांट की ग्रोथ होती है और इसकी फ्रेगरेंस लोग मुग्ध रहते हैं। पता ही होगा जो इतना तो सबको पता होता है, भांग से जो है हेलुसिनेशंस होती हैं। तो यहाँ पे जो है सबसे ज़्यादा भांग के लिए फेमस है, यानी और ये होती कैसी है, डार्क ब्लैक, ठीक है। इसकी जो colour with the gum properties, देखिए ये एक बुक अभी रिसेंटली एक बुक आई है, डॉक्टर सुकन्या ने लिखी है ये book, that is Malana cream, Rukanya, sorry Rukanya ने लिखी है, और वो है book Malana cream. Malana cream is totally dedicated to what? Malana cream is dedicated, उसने अपनी बुक में मलाना क्रीम की बेनिफिट्स और उसके नुकसान दोनों को बताया कि जो मलाना क्रीम है, मलाना में जो ये सबसे ज़्यादा मलाना क्रीम है क्या, इसके बेनिफिट्स क्या है, इसके नुकसान क्या है। तो Malana cream is the outgrowth of the hashish, और हशीश से देखिए बेनिफिट्स क्या है, यहाँ के जो लोग हैं ना वो इसको दवाई के रूप में यूज़ करते हैं, कई इसको अपने आप की जैसे बॉडी वार्मथ के लिए यूज़ करते हैं, कई इसको मेडिसिन्स के रूप में यूज़ करते हैं, कई इसको इंजॉयमेंट के लिए। तो सबसे पहला फैक्ट मलीना जो मलाना का है कि ये विलेज जो है इसमें सबसे ज़्यादा बेस्ट हशीश कहाँ पे मिलती है, आपकी मलाना में। पहला पॉइंट क्लियर, ये है आपकी मलाना। ये पौधा तो आपने देखा होगा ये हर जगह मिलता है, पर सबसे ज़्यादा ये कहाँ पे मिलता है, मलाना में। सबसे second, touch me not villages, it's called as a touch me not. Touch me not क्या होता है, छुई मुई। ये एक ऐसी विलेज है जो छुई मुई का काम करे, इसके यहाँ के लोगों को टच नहीं किया जा सकता, यहाँ पे लोगों को टच नहीं किया जा सकता, यहाँ पे इनकी परमिशन के बाद। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता कि ये बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं, रूड होते हैं, होते फ्रेंडली हैं, बट एक कंडीशंस है कि इनको कोई टच नहीं किया जा सकता। जितने भी बाहर से, जैसे मान लो आप मलाना घूमने जाते हो तो जितने भी आउटसाइडर्स हैं वो इनको टच नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, किसी भी चीज़ को टच नहीं कर सकते। That is, और इनका ये जो मलाना ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है, इसकी खास बात क्या है कि ये एक ऐसी पायस जगह है कि इसमें मतलब बाहर के लोग तो इनके लिए अजनबी हैं, इनके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, ये अपनी जगह को पवित्र मानते हैं, ये अपनी जगह को प्रॉपरली साफ़ सुथरा कि कोई भी आउटसाइडर आकर इनको टच करके, अगर मान लो किसी ने टच कर लिया है तो ये क्या करते हैं, उसी टाइम नहाने चले जाते हैं, मीन्स वॉश अपने आप को। जैसे आजकल कोरोना फैल रहा है तो आपको पता है कि बोला जाता है किसी चीज़ को टच नहीं करो, सैनिटाइजर्स यूज़ करो। तो ये एक मलाना ऐसी जगह है, इसको ऐसे मान के चलिए कि मलाना इतने सालों से, हमने तो आज मास्क पहनना शुरू किया, आज हम लोगों को बोलते हैं हमें टच ना करो या किसी को टच ना हो। मलाना तो इतने सालों से ये प्रथा को फॉलो कर रहा है, don't touch, touch me not, प्रथा, जिसमें अगर किसी ने इनको टच किया तो विदाउट their permissions, इनकी परमिशंस के बगैर किसी को टच नहीं किया जा सकता, इवन इधर हंटिंग भी नहीं की जा सकती, किसी चीज़ पे कोई भी contactless, that is called contactless, ठीक है। तो ये जो विलेज है जिस पे आप किसी को टच नहीं कर सकते, जिसमें इनकी परमिशन के बगैर, किसके बाहर, इनकी परमिशन के बावजूद। यहाँ तक लिया, किसको इंटरेस्टिंग लगा भाई ये टॉपिक? ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है कि यहाँ जो है देखिए सिर्फ इतना कहा जाता है, मान लो सपोज करो कि यहाँ पे आपने टच मी नॉट है, पर ये स्ट्रिक्ट नहीं होते, फ्रेंडली होते हैं। क्या आप किसी को बोलो कि मुझे टच नहीं करना, आप हमेशा किसी को ऐसे बोलो मुझे टच नहीं करना, मुझसे बात नहीं करनी, तो वो आप उसके लिए प्रिजम्पशन देते हो यार कितने रूड है। तो जो भी लोग जाएंगे कि यार मुझे टच ना करो, पहला फीचर क्या आएगा कि भाई ये यहाँ के जो लोग हैं वो बहुत रूड है, बट ऐसा नहीं है, इनकी प्रथा है कि यहाँ पे जो लोग हैं वो एक दूसरे को टच नहीं कर सकते। अगर टच करना है तो इनको नहा कर जाना पड़ेगा। और अगर मान लो इसमें क्या है कि अगर सपोज़ करो यहाँ के लोगों को, जैसे बाहर से कोई आया और इस किसी की दुकान पे जाकर मैगी खरीद रहा है या कुछ खरीद रहा है, तो वहाँ पे क्या किया जाता है, शॉपकीपर भी उनसे पैसे हाथ में नहीं लेता। वो क्या कहता है, काउंटर पे पैसे रखो, काउंटर पे सामान, और जो उसको सामान देना वो उसके हाथ में नहीं पकड़ाएगा, वो काउंटर पे रखेगा सामान, फिर काउंटर से सामान को, बट they are not, अगर बाय the way गलती से नोट पकड़ा दिया और हाथ टच हो गया, they will have to take the bath, क्योंकि वो अपवित्र हो गए। तो सबसे बड़ी चीज़ पहला है famous for hashish, second touch me not प्रथा। आपसे ऐसे पूछा जा सकता है टच मी नॉट प्रथा कहाँ पे होती है, तो टच मी नॉट प्रथा जो है वो कहाँ पे है, मलाना में। या ऐसी जगह का नाम बताओ जहाँ सालों से ये प्रथा चल रही है, डोंट टच मी, कंटेक्टलेस और, अ, कैशलेस, ठीक है। तो वो कहाँ पे चल रही है, वो है मलाना डिस्ट्रिक्ट या मलाना प्रिंसली राज्य जिसको बोलते हैं। सेकेंड, ये कहा जाता है सबसे बड़ी चीज़, मलाना को एक जगह कहा जाता है अलेक्जेंडर, कि ये जो लोग हैं इनके जो पूर्वज थे वो कौन थे, अलेक्जेंडर। अलेक्जेंडर भारत आया था 326 में, किसको हराया था, पोरस को हराया था। तो जब आपको पता है ब-, जो अलेक्जेंडर है वो कब कहाँ से वापस चला गया था, आगे नहीं गया था, वो था ब्यास से आगे नहीं जाने दिया था। किसने मना कर दिया था, कोइनोस जो उसका सेनापति था उसने मना कर दिया था। तो अलेक्जेंडर किस फिलॉसफी को बिलीव करते थे, ग्रीक फिलॉसफी। तो जो मलाना के लोग हैं वो अपने आप को, इनके जो पूर्वज हैं वो कौन से हैं, अलेक्जेंडर। कौन है, अलेक्जेंडर द ग्रेट। ये अपने आप को किसके पूर्वज मानते हैं, अलेक्जेंडर द ग्रेट. क्यों? क्योंकि यहाँ पे किस वजह से ये मानते हैं कि जो इनके सबसे पहली चीज़ है जो इनके फेशियल जेस्चर्स है वो कि वो बिल्कुल रोमन्स और ग्रीक से फॉलो किए जाते हैं। इवन जो लोअर हैज इट्स Lore has it that some of his soldiers too tired to return and देखिए अब क्या है, सबसे पहली चीज़ ये अलेक्जेंडर को अपने पूर्वज क्यों मानते हैं। पहली चीज़, जब अलेक्जेंडर भारत आया था तो ब्यास से होकर वापस चला गया था। तो जब वापस आया था तो जब वो वापस गया था तो कुछ टाइम तक वो मलाना में रुका था। जब मलाना में रुका तो कुछ लोग यहाँ पे सेटल हो गए। तो इसीलिए कहा जाता है कि यहाँ के जो सोल्जर्स, कुछ उसके जो सेनापति थे वही यहीं पे रुक गए, जिसकी वजह से ये कहा जाता है कि ये जो लोग हैं ये किसके पूर्वज हैं, ये पूर्वज हैं आपके किसके, आपके ग्रीक फिलॉसफी यानी अलेक्जेंडर। तो सबसे पहली चीज़ आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मलाना के जो लोग हैं वो किसके पूर्वज थे। तो मलाना के जो लोग हैं वो किसके पूर्वज थे, Alexander the Great. Alexander the Great Kullu की वो कौन सी जगह थी जहाँ पे वो रुका था, तो वो रुका था मलाना में, ठीक है। और किसने उसको वापस जाने के लिए बोला था, कॉइनोस। तो सबसे पहली चीज़ कि ये इसका जो फेशियल जेस्चर है ना ये वाला, वो किससे, जितने भी लोकल इनहेबिटेंट्स हैं वो अपने आप को किसके पूर्वज मानते हैं, अलेक्जेंडर के। और ये क्यों, क्योंकि ये कहते हैं कि क्यों इन्होंने अपने आप को अलेक्जेंडर, क्योंकि जो इनके फेशियल जेस्चर्स है या जो एक्सप्रेशंस है वो पूरे ग्रीक्स को रिप्रेजेंट करते हैं। तो पहली चीज़, they are the descenders of Alexander Great, clear. तो इसके बाद जो है आपका नेक्स्ट आता है आपका, ठीक है, यहाँ पे सबसे पहली चीज़, इस विलेज में फोटोग्राफी करना मना है, इस विलेज में फोटोग्राफ्स क्लिक करना मना है, ठीक है। Villagers are strictly prohibited to click the photographs, मतलब जितनी भी फोटोग्राफ्स है वो है, लेकिन आप अब ताकि इनका कल्चर क्यों प्रोहिबिटेड है, आप वहाँ जाकर फोटोग्राफ्स नहीं क्लिक कर सकते, अगर क्लिक की है तो आपको फ़ाइन होगा। क्यों? क्योंकि इनके कल्चर, इनके लाइफस्टाइल को प्रॉपर सीक्रेट रखा जाए, वरना इनकी सारी चीज़ें इनका पता चले। ये अपने आप को एक सेफ, एक अच्छी डेस्टिनेशन मानते हैं, इनका कल्चर, ये किसी को भी अपना कल्चर दिखाना नहीं चाहते हैं। तो सबसे पहली चीज़। नेक्स्ट आता है, अब आता है कल्चरल प्रैक्टिसेस। कल्चर एंड सबसे पहली चीज़, मलाना में ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है, पुराना लोकतंत्र है। लोकतंत्र किसके बेस है? तो कल्चर और प्रैक्टिसेस की मलाना के लोग के जो पूर्वज हैं, कलरफुल कल्चर है, यहाँ पे जो लोग हैं बाहर से आना पूरा जिसको बोलते हैं रिस्ट्रिक्शंस है। यहाँ के जो लोग हैं उनका जो मेन गुरु है वो कौन है, किसको पूजा करते हैं, जामलू देवता को। किसको पूजा करते हैं ये, जामलू देवता की। और जामलू देवता कौन है, ऋषि जमादगनी, जो किसके हस्बैंड थे, रेणुका के हस्बैंड और परशुराम के फादर।
ठीक है, यहाँ पे क्या किया जाता है, जो इस जगह का सबसे बड़ा गुरु कौन है, जामलू देवता तो बाद में आकर कहा जाता है, जामलू देवता जब यहाँ आए थे तो दासू एक उनको जब उन्होंने हराया था तो जमातगनी से उन्होंने विश की थी कि इस जगह को स्ट्रिक्टली रखा जाए, मेरी चीज़ें यहाँ पे याद रहें, कोई भी चीज़ मुझे ना भूले, मेरे योगदान को ना भूले। तो जमातगनी ने ये चीज़ उनको दिलाई थी, इसीलिए इस चीज़ को प्रोहिबिटेड किया गया। तो सबसे पहली चीज़ इसका जो मेन मेंबर है वो कौन सा है, पुजारी, ठीक है। और धमियानी एंड धुरानी, देखिए अब क्या है, मलाना में भी कास्ट सिस्टम है। मलाना की जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें डिफरेंट का मतलब स्ट्रिक्टली कास्ट सिस्टम है, क्योंकि जामलू देवता को मानते थे, मंदिरों को टच नहीं किया जा सकता था, अंदर जाना नहीं चाहते थे। तो सबसे पहली चीज़ सिर्फ पंडित जाता था अंदर, और वो जाता था वही पंडित होगा जो जमातगनी जिसके पूर्वज थे, मतलब जो प्रीस्ट होगा उसका जो रिलेशन है वो जमातगनी के साथ होगा, मतलब जमातगनी वंश के साथ होगा, ठीक है। तो उसके साथ होगा आपका पूरा। तो आंसर इज़ आपका धम, तो प्रीस्ट इज़ द, वो किसको बिलोंग करता है, जो उसका पूर्वज है वो कौन है आपका जमातगनी। नेक्स्ट धमियानी, अब क्या है यहाँ पे राजपूत रहते हैं, अपर एंड लोअर कास्ट भी होती है। धमियानी एंड धुयानी, ये क्वेश्चन आ सकता है, Dhamyani and Durrani are the upper caste of Rajput, और नवगा नगवानी और पंचानी, पंचनी और नगवानी जो राजपूत हैं वो क्या है आपकी लोअर कास्ट ऑफ मलाना। पहली चीज़, जैसे आपको इसका जो बोला जाता है आ, कास्ट, जैसे इसके अपर हाउसेज होते हैं, अपर एंड लोअर हाउस, कनिष्ठांग एंड ज्येष्ठांग, सेम थिंग विद द इनके जो राजपूत हैं, तो upper caste and lower caste, Durrani and Dhamyani, Dham और Dur is the upper caste, Nagwani and आपका पंचानी राजपूत जो है ये इनकी लोअर क्लास है। किस किस को मज़ा आ रहा है भाई, किस किस को मज़ा आ रहा है जल्दी बताइए, किस किस को मज़ा आ रहा है और किस किस को लग रहा है कि भाई आ, ये बहुत बोरिंग है, ये जो है बहुत बोरिंग है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन और आता है, यहाँ तक लिया, नेक्स्ट चलते हैं आपका कनाशी, यहाँ की जो लैंग्वेज है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि यहाँ की जो, यहाँ के जो लोग हैं वो अपने आप को सुपीरियर समझते हैं दूसरों से। तो यहाँ पे एक भाषा बोली जाती है जिसको बोलते हैं कनाशी। क्या बोलते हैं? कनाशी। यहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो क्या है आपकी? कनाशी, ठीक है। तो यहाँ पे कहा जाता है कि ये जो डायलेक्ट है that is the dialect of devil who use to reside in this village और mixture of Sanskrit and several Tibetan language. देखिए ये जो कनाशी वर्ड, कनाशी कहाँ से आया? ये जो कनाश वर्ड आया है यहाँ पे कहा जाता है कि इस विलेज में एक डेविल रहता था, राक्षस रहता था, कनाश, ठीक है, उसके नाम से इसका लैंग्वेज का नाम, क्योंकि उनकी जो डायलेक्ट मतलब वो जो राक्षसों की भाषा थी वो कौन सी थी, कनाश। तो इसीलिए इसका नाम, यहाँ पे जो लोकल लोग हैं वो कौन सी भाषा बोलते हैं, कनाशी लैंग्वेज। लेकिन ये कहाँ से आई है, ये आई है साइनो तिब्बतियन वेस्टर्न लैंग्वेज। ये कौन सी आई है, साइनो तिब्बतियन वेस्टर्न लैंग्वेज। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि कना, क्योंकि यहाँ के लोग जो है सुपीरियर थे, तो यहाँ पे जो है जो आपकी कनाशी लैंग्वेज बोली जाती है। पहले ये जो वर्ड है कनाश, ये कहाँ से निकाला गया है, डेविल से, यानी जो यहाँ पे राक्षस है। लेकिन आज ये जो लैंग्वेज है उनके लिए एक सेक्रेड पवित्र लैंग्वेज है, क्योंकि उस टाइम पे तो फिर उसके बाद जामलू देवता आ गए, तो जामलू इनके पूर्वज हैं, यानी इनके मेन गुरु हैं, तो इस जगह को पवित्र भी माना जाता है। तो कनाश एक सेक्रेड लैंग्वेज है और आउटसाइडर्स जो भी आएंगे उनको कनाश लैंग्वेज ही बोलनी पड़ेगी, ठीक है। मतलब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पे लोगों को आना प्रोहिबिटेड है, अगर लोग आते हैं तो कोई भी मंदिर में नहीं जा सकता और कनाशी लैंग्वेज उनको सीखनी पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है oldest democracy of the world, क्योंकि यही क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है। सबसे बड़ा लोकतंत्र, लोकतंत्र क्या होता है, is the people for the people and by the people. तो oldest democracy of the world, सबसे पुरानी ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी कौन सी है आपकी वर्ल्ड की, that is Malana. Malana is the world's oldest democracy. सबसे पुरानी क्या है, ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी। यहाँ पे पार्लियामेंट्री सिस्टम है, मतलब लोकतंत्र पूरा चलेगा। लोकतंत्र में दोनों सदन है, upper and lower house, upper and lower house, ठीक है। Upper house is called as Jyesthang, lower house is known as Kanisthang, ठीक है। ये है इनका पार्लियामेंट, ठीक है। इसको जो है, और ये जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है इसको चलाने वाला कौन था, जामलू देवता, ठीक है। और इसके बाद ये जो विलेज थी ये कब अलग हुई थी, मतलब इसमें इंडिपेंडेंस कब आई थी, मुगल के रीजन से, ठीक है। और कहा जाता है कि यहाँ के जो लोग हैं इनको कभी भी टैक्स पे नहीं करना पड़ता, कि जितने भी इनहेबिटेंट्स हैं उन्होंने आज तक यहाँ से मलाना विलेज से कोई भी टैक्स पे नहीं कर सकता। और ये भी कहा जाता है कि ये जो सिस्टम है पार्लियामेंट्री सिस्टम जो ये फॉलो करते हैं वो कौन सा है, ग्रीक, क्योंकि इनके जो पूर्वज थे वो कौन थे, अलेक्जेंडर the great, जिसकी वजह से ये ग्रीस का पार्लियामेंट्री सिस्टम फॉलो करते हैं। और ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है मलाना का। सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्ट मलाना का क्या है, ये है आपका कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है क्या होते हैं, मलाना किसको गुरु मानते हैं, जामलू देवता को। अब पार्लियामेंट्री सिस्टम है संसद, संसद में एक हेड और दो सदन, दो सदन कौन से हैं, ज्येष्ठांग एंड कनिष्ठांग। Upper house is Jyesthang, lower house is Kanisthang. और कहा जाता है यहाँ पे लोगों को कोई टैक्स नहीं भरना देता, भरा जाता। ये जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है ये इन्होंने लिया कहाँ से, ग्रीक से लिया है, ठीक है। यहाँ तक लिया।
अब क्या है, सबसे पहली चीज़ यहाँ पे ताबूज़ होते हैं। ताबूज़ क्या है, इनमें जो है कुछ रूल्स होते हैं। देखिए यहाँ पे कहा जाता है लिटिल ग्रीस, इसको लिटिल ग्रीस भी बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि यहाँ पे ग्रीक की फिलॉसफी होती है। तो सबसे पहली चीज़ ये एक कुल्लू वैली के अंदर जाकर सबमिट है, मतलब कुल्लू वैली का अंदरला पार्ट है जो कहाँ पे लाई करता है, चंद्रखनी दर्रा पे। चंद्रखेनी दर्रा जो कहाँ पे है, कुल्लू में। चंद्रखेनी दर्रा और पार्वती दर्रा के बीच में जो है ये आपका मलाना विलेज पड़ता है। और ये इसीलिए इसकी जो रूफ्स हैं और इसकी जो कहा जाता है आपके ताबूज़, इसको ताबूज़ भी बोलते हैं, इनकी जो रूफ्स हैं और जो इनके घर हैं वो पूरा ग्रीक सिस्टम को फॉलो किया जाता है। इसीलिए कौन सा ऐसा गांव है जिसको लिटिल ग्रीस कहा जाता है, वो है मलाना। ठीक है, क्या कहा जाता है, मलाना। तो ये याद रखिए यहाँ पे क्या चीज़ें और भी हैं कि कोई भी इंसान चाहे वो बाहर से है, पेड़ों को नहीं, ट्रीज़ को कोई कट नहीं करेगा, कोई भी कीले नहीं लगाएगा, नेल्स आर नॉट अलाउड, कोई भी आकर हंटिंग नहीं करेगा, हंटिंग्स आर ऑल्सो नॉट अलाउड. ठीक है, पेड़ों पे जाकर कील लगाना, आपका जो है शिकार खेलना बिल्कुल अलाउड नहीं था। सपोज़ करो अगर कोई शिकार, अगर या कोई शिकार जैसे भालू आ गया, कोई जानवर आ गया, उससे अपने एरिया को बचाने के लिए ये क्या करते हैं हंटर्स, जैसे मान लो कोई शिकारी या जैसे आपको सपोज़ करो कोई भालू आ गया और वो उनकी शिप्स और वो इसको ले गया, तो ये क्या करते हैं वापस किसी हंटर को भेज के जो है वहाँ पे हंटर को भेजेंगे। जब वो मारेगा तो उसको जो है रिवॉर्ड दिया जाएगा। रिवॉर्ड के फॉर्म में क्या दिया जाता है, फर। क्या दी जाती है, फर। ठीक है, क्या दिया जाता है इसको, फर। ठीक है, ठीक है, इसमें क्या है, जो भी फर, जैसे मान लो उसको आ, कोई भी है शिकारी, उसको भेज दिया, उसको मार के लाएगा, तो उस मारने के बाद उसको रिवॉर्ड दिया जाएगा, लेकिन इसकी जो फर है, उस जो एनिमल की स्किन है, उसको देवता को चढ़ाना पड़ेगा। ठीक है, उसको किसको चढ़ाना पड़ेगा, देवता को। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि एक तो इधर कीले नहीं लगा सकते, हंटिंग नहीं कर सकते, और दूसरी चीज़ एनिमल्स को नहीं मारना, और पुलिस के इंटरवेंशन यहाँ पे अलाउड नहीं है। यहाँ पे जो भी केसेस हैं वो सिर्फ वहाँ के गुरु या उसकी जो सदन है वो देखी जाएगी, पुलिस यहाँ पे इंटरफेयर नहीं करती है। पुल अगर मान लो पुलिस की लेनी है, अगर सपोज़ करो कोई भी यहाँ पे एक्यूज है, किसी ने गलती की है, तो पुलिस नहीं आकर उसको सेव करेगी। अगर मान लो किसी इंसान ने पुलिस की इंटरवेंशन ली, कि किसी ने हेल्प ली, कोई भी विक्टिम है जिसने हेल्प ली, तो उसको कितना फ़ाइन देना पड़ता था, हज़ार रुपया। कितना फ़ाइन देना पड़ रहा है, हज़ार। तो इसका मतलब देखिए इतने बड़े वर्ल्ड में एक ऐसी जगह जो आज भी पुरानी प्रथा से चल रही है वो है आपकी मलाना। I hope clear.
नेक्स्ट आता है एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है इसकी। चलिए एक और चीज़ है कि police intervention are not allowed, और इसको क्या है, विलेज काउंसिल, अगर पुलिस आई तो वो क्या देगी, थाउजेंड रुपीज़ उसको देना पड़ेगा। एक और चीज़ है, यहाँ के जो लोग हैं इनमें फेथ, कहते हैं ना भ्रम, तो ये क्या है, इनमें भ्रम होता है। कौन सा भ्रम है कि इनको जो जस्टिस करना है वो जस्टिस किस तरह से करते हैं, वो जस्टिस दो वजह से करते हैं। क्या करते हैं, अगर सपोज करो ये कहा जाता है कि अलेक्जेंडर, जैसे ये अपने आप को किसके पूर्वज मानते हैं, अलेक्जेंडर के। किसके पूर्वज मानते हैं, अलेक्जेंडर के, ठीक है। तो इसमें कहा जाता है कि ये क्या करते हैं, उस टाइम से ये प्रथा चल रही है कि इनकी जो जुडिशरी है वो बाकी जगह से डिफरेंट है। मान लो कोई एक्यूज्ड है, या आप बोल सकते हो इसका कि जब आपका they believe in godly approach, ठीक है, ये क्या है, आपकी गॉडली अप्रोच को फॉलो करते हैं। ये क्या करेंगे, दो लैम्प्स लेंगे, दो लैम्प्स मतलब दो एनिमल्स लिए, एनिमल्स को कट करेंगे, ठीक है, एनिमल्स में एक डीप कट देंगे उनकी लेग पे, ठीक है, और फिर क्या करेंगे, each of two parties poison it and, ठीक है, मान लो दो लैम्प्स है, ये दो लैम्प्स है, लैम्प्स मतलब दो एनिमल्स, ठीक है, उनको क्या है, उनकी फोर लेग पे जो है कट देंगे, कट देने के बाद उस पर उसको जहर दे देंगे, नीडल से जहर देंगे और उसके बाद उसको सिल देंगे, ठीक है। जो पहले मरा, जो लैम्प पहले मरी, that is the main victim, या उसको सज़ा मिलेगी कि जिसकी लैम्प पहले मरी उसको सज़ा दी जाएगी। तो यहाँ पे ये मिसबिलीव है कि यहाँ पे पुरानी प्रथा, ये प्रथा कहाँ से जा रही है, अलेक्जेंडर से। तो सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि जो इनका जुडिशियल सिस्टम है, judicial system is totally different. How कि इन्होंने दो लैम्प्स लिए, दो एनिमल्स लिए, दोनों एनिमल्स को कट किया, कट करने के बाद उनके लेग्स पे जो है जहर नीडल से स्यू किया और उसके बाद उसको सिल दिया। जो इसका, जिस इंसान जिसने दो, जैसे बोल सकते हैं ना, दो गुनहगार हैं, दो क्रिमिनल्स हैं, जो जिसका क्राइम, जिसका एनिमल पहले मरा that is the criminal, और जो नहीं, जिसका नहीं मरा that is the saviour. तो it means कि ये इनकी जजमेंट है, तो जो कि आज भी चलती है। दूसरा आता है इनका आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर जो है, इनकी जो आर्किटेक्चर है, देखिए ये जो आर्किटेक्चर है ये किस तरह का है। आर्किटेक्चर जो होता है ये थ्री स्टोरीड बिल्डिंग बनाते हैं। ये कितनी स्टोरीड बिल्डिंग बनाते हैं, three storied. Three storied building में जो है आपका, देखिए आपकी यहाँ पे बता देती हूँ, ये तीन स्टोरीज बनाते हैं, एक दो तीन स्टोरीज, ठीक है। थ्री स्टोरीज इनकी बिल्डिंग होती है, डाउन, मिड और अपर पार्ट। डाउन पार्ट को ये बोलते हैं, फर्स्ट फ्लोर को बोलते हैं गया, गाइंग।
फर्स्ट पार्ट को बोलते हैं गाइंग, ठीक है। और सेकंड जो आपका ग्राउंड फ्लोर होता है, ये जो फर्स्ट स्टोरी है इसको बोलेंगे गाइंग, जहाँ पे कैटल्स रहती हैं उसको बोलते हैं खदुंग, ठीक है। और जो इसका ऊपर वाला पार्ट होता है that is called as the top part जो होता है बालकनी, उसको बोलते हैं पति, जहाँ पे लोग रहते हैं। फिर से बता रही हूँ, जो इनका घर है वो तीन स्टोरी होता है, वन टू थ्री। जो बेस फ्लोर है उसको खदुंग, बीच का फ्लोर इज गाइंग और ऊपर का फ्लोर इज पईंग, पति, जहाँ पे लोग रहते हैं। तो ये चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट है कि जो इनके घर का स्ट्रक्चर है वो भी पर्टिकुलर है कि नीचे में एनिमल्स रहेंगे, बीच में खदुंग पार्ट यानी गईंग और ऊपर के पार्ट में ये लोग रहते हैं। तो ये, और ये इसका जो पूरा घर है, देखिए अंदर से मड वॉल्स, अंदर से सारी मड वॉल्स होंगी और बाहर से क्या काम होगा इनका, वुडन का काम। क्या काम होगा, वुडन का, लकड़ी का, ठीक है। जो अंदर की वॉल्स हैं वो प्लास्टर किससे की गई हैं, मिट्टी से, लेकिन जो उसकी वुड वॉल्स हैं, जो उसका बाहर का काम है वो होगा वुडन से, ठीक है। इसके बाद एजुकेशन, यहाँ पे ट्वेल्थ तक का स्कूल है लेकिन हार्डली दो ही लोग पास हुए। प्राइमरी स्कूल भी है, मिडल स्कूल। सबसे बड़ी चीज़ इसमें एक और आती है, फेस्टिवल्स। मलाना जो है फेस्टिवल्स मनाती है। एक फेस्टिवल है हरदाला जो कि फरवरी में मनाया जाता है। एक है मलाना शॉन जो कि पंद्रह अगस्त को मनाया जाता है। हरदाला जो कि आपका क्या किया जाता है, मास्क पहने जाते हैं। मास्क पहनने के बाद हरदाला जो है ये एक मास्क डांस है, ठीक है। ये फरवरी में होता है। इसमें क्या होता है, हर इंसान को नहाना होता है, ठीक है। इसमें जो है हर इंसान को नहाना होता है और नहाने के बाद कहा जाता है कि ग्राउंड में जो है इनको आ, कपड़े कैनबिस पहनना पड़ता है। क्या पहनना पड़ता है, पत्तों का, जैसे झाड़ियों का, जैसे आदि मानव कपड़े पहनते थे वैसे कपड़े पहन के जो है हाउसेस और काउ डंग्स, ठीक है। मतलब हर घर में जो भी इनका जो ये हरदाला फेस्टिवल है, it's the mask dance, जिसमें जो है इनको नहाना, मतलब इस दिन इनका नहाना कंपल्शन है और नहाने के बाद इनको कैनबिस, मतलब जैसे आदि मानव पत्ते पहनते थे वैसे इनको पत्ते पहन के हर घर पे काउ डंग लगाना है, ठीक है। और और ये जो जो ये फेस्टिवल है ये किसका फेस्टिवल मनाया जाता है, अकबर का। ये किसका फेस्टिवल है, इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है कि अकबर का। जो आपका मलाना शॉन है ये पंद्रह अगस्त को मनाया जाता है, that is your लोकतंत्र दिवस। इसको आप लोकतंत्र के बेसिस पे मना सकते हो, ठीक है। तो ये जो मलाना के बारे में था, देखिए मलाना से आपको थ्री स्टोरीज टैबूज है इनका जो, अब अगर हम देखें प्रॉपरली देखें तो मलाना से हमें क्वेश्चन क्या आता है, मलाना से एक क्वेश्चन आता है कि which is the oldest democracy of the world, वो है मलाना। क्यों है? क्योंकि मलाना में जो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि मलाना में जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है वो कहाँ से लिया गया है, वो है ग्रीस से। यहाँ पे ये कहा जाता है कि इसके देवता कौन है, जामलू देवता। कनाशी लैंग्वेज कहाँ पे बोली जाती है, मलाना में बोली जाती है। मलाना क्रीम से मतलब क्या है, is the plant which is taken in the form of hashish, right. Then उसके बाद यहाँ पे इसका कौन सी ऐसी जगह है जिसका जुडिशियल सिस्टम सबसे सेपरेट होता है, तो ये जो जुडिशियल सिस्टम है ये सबसे अलग किसका है, ये है आपका किसका अलग सिस्टम है, that is your आपका मलाना का। क्यों कहा जाता है दो एनिमल्स जो आ, कहते हैं जिन जो क्रिमिनल्स हैं उनके एनिमल्स को बुलाया जाता है, उनके एनिमल्स को कट किया जाएगा, उनको जहर खिलाया जाएगा, जब जहर डाल के उनको सिल दिया जाएगा, जो पहले मरा वो क्रिमिनल, जो जिसका एनिमल पहले नहीं मरा वो सेवियर। नेक्स्ट जो इसमें मलाना में मलाना हरदाला फेस्टिवल, मलाना के जो लोग हैं वहाँ पे स्ट्रिक्टली आपके फ्रेंडली तो हैं but they are touch me not, मतलब यहाँ पे कोई भी चीज़ को हम टच नहीं कर सकते। तो ये सारे फीचर्स मलाना के हैं। देखिए ये आज का सेशन एक इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है, हिडन फैक्ट्स है, इसको लंबा नहीं खींच सकती, अगर लंबा खींचना है तब भी खींचा जा सकता है, बट इसमें आपको इंटरेस्टिंग फैक्ट्स देखने हैं कि क्या होता है, कैसे होता है। तो ये आपका फॉर अ टाइम बीइंग, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट्स कर रहे थे तो डिस्ट्रिक्ट्स में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की तरह पढ़ो कि मलाना में है क्या। आने वाले टाइम पे मैं इसकी जो है पावर पॉइंट्स किस और तरह से बनाऊंगी जब रिसर्च पे काम करूंगी, लेकिन इस टाइम पे आपके लिए जो मलाना का है इसको अच्छे से पढ़िए, अच्छे से डील कीजिए और इसको शेयर कीजिए। इंटरेस्टिंग फैक्ट्स वैसे तो ये संडे को आते हैं, बट ये मेरे पास इस टाइम पे कुछ कि मैं आपको डिस्ट्रिक्ट शुरू करके जाती तब भी आपका जो है आधा डिस्ट्रिक्ट होता, ब्रेक लगती। ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है, इसको इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की तरह पढ़िए। यहाँ से आपको एच एस में काम आ सकता है, नायब तहसीलदार में काम आ सकता है। अगर तो सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। आने वाला सेशन जो है आपका डॉस का है, उसमें सिर्फ हमने डॉस किया है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम किया है, जिसमें ब्रीफ किया है। आते ही हम इसकी कमांड्स करेंगे, बट तीन दिन आपके मैराथन्स की क्लासेस चलेंगी। तीन दिन आप मैराथन्स को देखिए, मैराथन्स को शेयर कीजिए और आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, चैनल को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। जितना हो सकता है वीडियोस, जितनी भी प्लेलिस्ट है उसको पुराना रिवाइज़ कीजिए ताकि आपको कंटेंट उसमें अच्छा है विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है। बस कुछ लाइव सेशंस है, कुछ आपका रिकॉर्डेड है, तो अभी थोड़ा टाइम दीजिए। आपके साथ अभी मैं पिछली क्लासेस, और अगर गाइस आपने क्लासेस नहीं देखी तो फ़ायदा मुझे ये लगेगा कि पीछे आप पढ़ नहीं रहे हो, आपकी मर्ज़ी है, बट अगर आप देखोगे तो अच्छी बात है। प्रीमियर्स आपके सात से आठ, आठ से नौ ही लगेंगे, तो इन सेशंस को देखिए और आपके मैराथन्स लगेंगे जो कि properly based on paper pattern है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सेशन पसंद आए। Enjoy the sessions as well as like and share the session, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ आपसे फिर, तब तक के लिए bye bye, take care and stay fit, stay blessed and stay happy as well as safe from Omicron. Stay safe, use your mask as well as और आपका सैनिटाइजर्स। एक और चीज़, अभी एच पी यू की यूनि वो निकली है, पोस्ट निकली है। एच पी यू के जो भी कैंडिडेट्स हैं या एच पी यू में जितनी भी पोस्ट है उनको भी भरिए, उन फॉर्म्स को भी भरिए। और आपको पता है कि जो अभी कैंडिडेट्स जो जे ओ ए का पेपर ये सब भर रहे थे वो पंद्रह तक एक्सटेंड कर दिया गया है, तो होप सो कि आपके पेपर्स को एक्सटेंड कर दिया जाए। पुलिस की भर्ती भी आपकी एक्सटेंड हो रही है, बट तैयारी जो है ये हर चीज़ की सेशन की इस बार हम पहले से ही तैयार रहेंगे ताकि पेपर में हम मैक्सिमम टू मैक्सिमम प्रैक्टिस कर सकें। तो आपसे उम्मीद करती हूँ सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।